हाय फ्रेंड्स, बिहार में 2021 के अंतर्गत आ चुकी है एक और न्यू भर्ती, बिल्कुल परमानेंट जॉब, अस्थायी नौकरी। जी हाँ फ्रेंड्स, वेरियस पोस्ट यहाँ पर हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो 31 जनवरी 2021 तक लास्ट डेट है। अप्लाई कैसे करना है, ऑनलाइन है कि ऑफलाइन है, कैसे भेजना है, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या क्वालिफिकेशन है, यानी कि पूरी जानकारी आपको हम देने वाले हैं। ये वैकेंसी कहाँ से आई हुई है, बिहार में किसके अंतर्गत आई हुई है, सब कुछ। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, आपको हम देने वाले हैं पूरी जानकारी इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर, जो कि आई हुई है नवा नालंदा महाविहारा। ये जो है एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है बिहार के अंतर्गत, ठीक है, जो कि नालंदा डिस्ट्रिक्ट में है। तो वहीं से ये वैकेंसी आई हुई है और बिल्कुल परमानेंट जॉब है, नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए। एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन नंबर 1/2021, ठीक है। तो जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए। और इसको अगर आपको भेजना है तो ऑफलाइन फॉर्म भेजना पड़ेगा, एप्लीकांट्स थ्रू रजिस्ट्री पोस्ट या स्पीड पोस्ट के थ्रू भेजना है आपको, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या जानकारी है। तो यहाँ पर जो है अनरिजर्व और EWS के लिए 500 रुपये लग रहे हैं और बाकी SC, ST, PWD और जो रेगुलर एम्प्लॉई हैं NNM के, वो जो है आपको 250 रुपया पेड करेंगे। और यहाँ पर application form duly filled in supported with requisite documents attested by gazetted officers, यानी जो आप फॉर्म फिलअप कीजिएगा, फॉर्म भरिएगा, उसके साथ में जो डॉक्यूमेंट दीजिएगा सपोर्ट में, ठीक है, आपका क्वालिफिकेशन वगैरह का, एक्सपीरियंस का, जो भी, तो उसको जो है गजेटेड ऑफिसर से करवाना है अटेस्टेड, याद रखिएगा, अपने से नहीं करना है। और इसको जो है आपको भेज देना है कहाँ, the office of registrar Nava Nalanda Mahavihara deemed to university Nalanda, इतना स्पीड पोस्ट या रजिस्ट्री पोस्ट के द्वारा आपको भेज देना है। कहाँ पर, 31 जनवरी 2021 के 6 बजे शाम तक। यहाँ पर मैंने एड्रेस दिखा दिया आपको, ठीक है। और यहाँ पर जो है आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका अपडेट। अब चलते हैं मेन पॉइंट की तरफ।
पहला पोस्ट है अकाउंट ऑफिसर, उसमें एक पोस्ट है। दूसरा है प्राइवेट सेक्रेटरी, एक पोस्ट, सीनियर असिस्टेंट 2 post, steno cum typist एक पोस्ट, लाइब्रेरी असिस्टेंट एक पोस्ट और MTS कुल यहाँ पर 6 पोस्ट है। 5 है जनरल के लिए, एक है OBC के लिए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए पे स्केल दिया गया है, ये परमानेंट जॉब है इसलिए सैलरी के बारे में सोचना नहीं है, सैलरी ज़बरदस्त है। अब बात करते हैं इसका क्वालिफिकेशन यानी कि एलिजिबिलिटी के बारे में। तो जो अकाउंट ऑफिसर है उसका एज लिमिट 30 है और डिग्री होना चाहिए आपको किसी भी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से, और 3 साल का experience cash accounts budget work में, गवर्नमेंट ऑफिस में या PSU autonomous वगैरह में तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा है प्राइवेट सेक्रेटरी, एज लिमिट 45 साल है, इसमें आप ग्रेजुएट किसी भी सब्जेक्ट में तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन 50% मार्क्स होना चाहिए। 3 साल का चाहिए वर्क एक्सपीरियंस PA का, या 8 साल का चाहिए स्टेनोग्राफी का। और जो स्पीड है मिनिमम वो 120/100 चाहिए इंग्लिश या हिंदी में, ठीक है। और टाइपिंग चाहिए हिंदी या इंग्लिश में, टाइपराइटर में या कंप्यूटर में 40/30। और computer operation, noting and drafting के भी नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद है senior assistant, upper age limit 40 साल है। इसमें जो है आप बैचलर डिग्री किसी भी सब्जेक्ट में तो अप्लाई कर सकते हैं, और इंग्लिश में चाहिए 35 वर्ड पर मिनट टाइपिंग का, और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट चाहिए, दोनों चाहिए कंप्यूटर में। और साथ में computer operation, noting and drafting का आना चाहिए नॉलेज भी। नेक्स्ट है स्टेनो कम टाइपिस्ट, 18 से 35 साल एज लिमिट है, और इसमें जो है पहला ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से। दूसरा है आपका candidates must have the speed 80 word per minute in English या हिंदी शॉर्ट हैंड, और 40/30 चाहिए इंग्लिश या हिंदी में टाइपराइटर या कंप्यूटर में, ठीक है। उसके बाद वही चीज़ computer operation, noting and drafting भी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट है लाइब्रेरी असिस्टेंट, इसमें 30 साल से अधिक नहीं होना चाहिए। बैचलर डिग्री लाइब्रेरी साइंस या इंफॉर्मेशन साइंस में आप हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, और 1 ईयर रिलेवेंट एक्सपीरियंस चाहिए यूनिवर्सिटी या कॉलेज के लिए। अब चलते हैं MTS post की तरफ, जो कि 45 साल एज चाहिए और 10th पास हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और उसके अलावा those working in central government, state government या ऑटोनोमस बॉडीज़ तो वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। 10th पास यहाँ अप्लाई कीजिए।
तो ये रहा मेन मेन अपडेट, ठीक है। और जो लोग कहीं काम कर रहे हैं तो उनके लिए नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट NOC देना अनिवार्य है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि जो मेन मेन पॉइंट था मैंने आपको बता दिया, और बाकी ये PDF आपको मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और इसका जो फॉर्मेट है वो भी मैं डाल दूँगा टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ से आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो फॉर्म नंबर 1 जो है ये आपको B and C category के लिए है, और फॉर्म नंबर 2 जो है MTS के लिए है, ठीक है। दोनों आपको जो है ये रहा ऑफिशियल वेबसाइट www.nnm.ac.in, यहाँ पर जाइएगा, रिक्वायरमेंट टैब में आपको सब कुछ मिल जाएगा। या मेरा जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर आपको ये वाला नोटिफिकेशन का PDF और फॉर्म 1 और फॉर्म 2 दोनों मिल जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा B and C category के लिए फॉर्म नंबर 1 और MTS के लिए फॉर्म नंबर 2। मैं एक बार फिर से आपको दिखा दे रहा हूँ क्योंकि आप लोग कमेंट करते हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। यानी 1 नंबर से लेकर 5 नंबर तक फॉर्म नंबर 1 में भरना है और 6 नंबर ये भरना है फॉर्म नंबर 2 में, ठीक है। तो जाइए, जो लोग एलिजिबल हैं, मतलब इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर अप्लाई कीजिए। परमानेंट जॉब है, इसको जल्दी से भेजिए क्योंकि इसको भेजना है ऑफलाइन, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। और आप लोगों के लिए मैंने एक बना दिया है टेलीग्राम ग्रुप भी, वहाँ पर भी आप कुछ चीज़ शेयर कर सकते हैं। आपके पास कोई जॉब वगैरह का नोटिफिकेशन है, पेपर कटिंग वगैरह है, कोई एजुकेशनल, तो वहाँ पर आप शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.